पिंजौर और कालका शहर में एक साथ 11 कोरोना पॉजिटिव के नए मामले और आए सामने, जिनमें पाँच कालका में जबकि छह पिंजौर शहर और गाँव के कोरोना संक्रमित मामले हैं। एसएमओ डॉक्टर धर्मेंद्र। हरियाणा स्वास्थ्य विभाग कालका के एसएमओ डॉक्टर धर्मेंद्र ने पिंजौर और कालका शहर में 11 कोरोना संक्रमित के मामलों की पुष्टि करते हुए कहा कि दोनों शहरों और गाँवों में कुल 11 कोरोना पॉजिटिव के मामले आए हैं और स्वास्थ्य विभाग 11 लोगों को आइसोलेट करने की तैयारियों में जुटा हुआ है। एसएमओ डॉक्टर धर्मेंद्र ने बताया कि कालका शहर के Tagra Hakimpur housing board colony, Shaktinagar कालका के अलावा खेड़ा सीताराम कॉलोनी में दो कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आए हैं, जबकि पिंजौर शहर में चरनिया गाँव, विराटनगर पिंजौर, नवानगर, नानकपुर, विश्वकर्मा कॉलोनी पिंजौर के अलावा प्रीतम कॉलोनी मड़ावाला को मिलाकर छः कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आए हैं। इनमें चरनिया गांव, नवानगर गांव के अलावा विश्वकर्मा कॉलोनी को मिलाकर तीन महिलाएं कोरोना संक्रमित पाई गई हैं। विभाग सभी 11 लोगों को आइसोलेट करने की तैयारियों में जुटा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग कालका और पिंजौर सहित नानकपुर स्वास्थ्य विभाग की टीम में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं कोरोना वायरस का डर शहरी लोगों के साथ साथ ग्रामीणों में भी बन चुका है। लॉकडाउन में मिली ढील के बाद लोग दो गज की दूरी बनाना भूल चुके हैं और कोरोना संक्रमण के मामलों में दिन रात बढ़ोतरी होती जा रही है।